हम पोज गए हैं नील आइलेंड और हम स्टे करने वाले हैं एक्वस होटल्स और जिजोर्ट्स में एंटर करते ही सबसे पहले आपको दिखता है पूल और यहां की पूल व्यू रूम्स और उसके साथ ही रिसेप्शन एरिया यह प्रोपाटी दो पार्ट्स में डिवाइड़ेड है जो की रोट के आमने सामने हैं हमारा रूमक रिसेप्शन के ऑपोज़िट साइद वाले पार्ट में है इस पार्ट में भी एंटर करते ही सबसे पहले आता है पूल और एक्वास बार एंड एक्वास बार के उपपर है बिक्वास एडिया एन ये वाला पूल रिसेप्शन के सामने वाले पूल से ज्यादा सुन्दर है देन थोड़ा सा आगी बढ़ते ही स्टार्ट हो जाते हैं यहांकि बेसिक रूम और हमने भी बेसिक रूम लिया है और हमारा रूम नंबर है 104 चले करते हैं रूम पेक्टूर रूम्स के बाद आता है प्रोपर्टी का ओपन एरिया और यू कैन से इट्स प्ले एरिया जो की डिफरेंट डिफरेंट स्टैटू से सजाया गया है और आता है एक छोटा से बिफरेंट जिसको पार करते ही आपको देखने के लिए मिलेगा प्रोपर्टी का प्राइविट बीच जहां आप अपने लवब बन के लिए कैनल एक डिनर भी अरेंज़ करा सकते हैं लाध फर्षी סटैंवी यह भी टीफला फी आपको देखने मिलेगा क lieता है। इस तर्फ अरिया एन्ठेंट अरिया पूल के बहुत ही ब्यूटिफल गूम्ती एरिया है पूल कम तूज़ा हैं यह कोन आपको पार्षण कर रहे हैं और अगर आप incidence कर रहे हैं और कुछ संबान लेनी के लिए उटते हैं तो चोड़िये अपने हिस्ते का ब्रेफ़स्ट आपको ब्लेट से ले जा चाहिए थे अंडमान और अंडमान से हम पहुंचे नील आइलिंड में और नील आइलिंड में हमने जो बहुत ही खुषूरत सा रिजॉर्ट बने हुए हैं वुड़न से वुड़न से वुड़न स्ट्क्टर इतनी प्यारी मतलब जब मैं रूम पे गई तो फ़रनीचर सारे वुड़न के थे हर चीज आपको लिटरली जो समुद्र के किनारे का फट्रब से का और आई होते हैं उसमें पहुषूरत में जो मज़ा है न पर बहुत ही सुन्दर थी सामने समुद्र है और वहां जाब के आप डारिक्त जाकर स्विमिंग कर सकते हैं यहां कुछ-कुछ पोटो शूट के लिए भी कुछ-कुछ पॉइंट लगे हुए हैं लाइक जूला बने हुए हैं और रात के टाइम यहां जो ग्रीनरी है वहां उ झाल बने हुए हैं और रात के लिए भी कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ